हाय दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी छात्र छात्राओं का स्वागत है। ये क्वेश्चन है, फिर कमेंट आया है आप लोगों को बोलते हैं जो बार बार कमेंट आता है, सर ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है, बना के दीजिए। तो ये है एक तीन दशमलव दो मैट्रिक्स आबयू का ही है और ये तेरह नंबर का क्वेश्चन है। और कह रहा है क्वेश्चन में प्रूफ करने के लिए बहुत इजी क्वेश्चन है। एफ़ एक्स मतलब एफ़ एक्स दिया हुआ है, मतलब एक्स में, एफ़ एक्स का मतलब हुआ एक्स में एक फलन दिया हुआ है मैट्रिक्स के फॉर्म में। तो आपको देख रहे हैं, जैसा कि क्वेश्चन यहाँ देख रहे हैं, दिखाई दे रहा होगा आपको, ये क्वेश्चन है एफ़ एक्स मतलब एक्स का फलन हुआ तो मैट्रिक्स में भी एक्स में ही दिया हुआ है। देखिए cos x minus sine x zero, sine x cos x zero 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 one, मतलब थ्री बाय थ्री ऑर्डर का ये मैट्रिक्स है। कह रहा then we have to prove that, आपको सिद्ध करना है F x into F y is equal to F x plus y. तब क्वेश्चन कह रहा है एफ एक्स और एफ वाई को जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो वो एफ एक्स प्लस वाई के क्या होगा, इक्वल होगा। तो जिस तरह एफ एक्स यहाँ डिफाइंड हुआ है उसी तरह एफ वाई भी डिफाइंड होगा। तो एफ वाई अगर लिखेंगे तो सब जगह एंगल वाई हो जाएगा। अगर हम एफ एक्स प्लस वाई लेके चलेंगे तो सब जगह एंगल क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई हो जाएगा। देखिए दोस्तों बहुत सिंपल है, एफ एक्स दिया हुआ है इसलिए हम लोग यहाँ पर एफ वाई निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे, एफ वाई। तो एफ वाई का मतलब हो जाएगा एफ वाई, यहाँ cos y minus sine y, फिर ज़ीरो, यहाँ भी हो जाएगा साइन वाई, सब एंगल वाई में बदल जाएगा, कॉस वाई ज़ीरो, फिर ये zero zero one. F x F y निकाल लिए, एफ एक्स प्लस वाई भी निकाल लेते हैं, and F x plus y सब एंगल एक्स प्लस वाई में कन्वर्ट हो जाएगा। ये हो जाएगा cos x plus y minus sine x plus y zero, फिर यहाँ हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई, यहाँ हो जाएगा कॉस एक्स प्लस वाई और ये ज़ीरो, फिर ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन। तो दोस्तों यहाँ पर इसको और इसको मल्टीप्लाई करके ये चीज़ लाना है। अगर इतना हम दिखा देंगे तो ये already F x plus y के इक्वल हो जाएगा। नाउ अब F x into F y, F x का वैल्यू ये दे देना है, cos x minus sine x zero, फिर ये है sine x cos x zero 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 one. अब इस तरह से एफ वाई का भी वैल्यू देना है, ये रहा F y cos y minus sine y zero, फिर sine y cos y zero और यहाँ ज़ीरो ज़ीरो वन। ये दोनों मैट्रिक्स को लिख दिया। अब क्या करना है यहाँ दोस्तों, मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है यहाँ पर, मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए कैसे मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग।
फ़र्स्ट रो को फ़र्स्ट कॉलम से करेंगे। फ़र्स्ट रो फ़र्स्ट कॉलम, दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई अर्थात गुणनफल तभी संभव होता है जबकि ए का कॉलम बी का रो सेम होना चाहिए। तो इसमें कॉलम है थ्री बाई रो है, इसका ऑर्डर है थ्री बाई थ्री, इसका भी ऑर्डर है थ्री बाई थ्री। तो इसमें कॉलम कॉलम तीन है तो इसमें भी रो तीन है, दोनों सेम है, इसलिए मल्टीप्लाई होगा। तो कैसे करेंगे? इसका रो इसका कॉलम, रो कॉलम, फिर रो कॉलम, फिर रो कॉलम, इस तरह से। तो फ़र्स्ट रो को फ़र्स्ट कॉलम से करेंगे तो cos x into cos y होगा, मल्टीप्लाई करके ऐड करते हैं। अब फ़र्स्ट रो को फ़र्स्ट कॉलम से तो कॉस एक्स कॉस वाई, अब minus sine x sine y होगा, ऐड करेंगे तो माइनस ही हो जाएगा, plus minus minus sine x into sine y, zero को ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो ही होगा। फ़र्स्ट रो फ़र्स्ट कॉलम हो गया। इसी तरह से फ़र्स्ट रो सेकेंड कॉलम को करेंगे, ये है सेकेंड कॉलम, तो cos x minus sine y, तो minus cos x into sine y plus minus sine x into cos y minus sine x into cos y. First row second column plus zero हो जाएगा। अब फिर फ़र्स्ट रो थर्ड कॉलम तो cos x into zero, cos x into zero plus minus sine x into zero, फिर ये ज़ीरो इंटू वन। अब फिर इस इस तरह फ़र्स्ट रो फ़र्स्ट कॉलम को किए हैं, उसी तरह सेकेंड रो फ़र्स्ट कॉलम तो sine x into cos y होगा। सेकेंड रो फ़र्स्ट कॉलम तो cos x into sine y, फिर ये plus zero. Second row second column तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, minus sine x into sine y plus cos x into cos y plus zero. अब फिर सेकेंड रो थर्ड कॉलम तो साइन एक्स इंटू ज़ीरो हो जाएगा, plus cos x into zero हो जाएगा, प्लस ज़ीरो इंटू वन हो जाएगा। अब थर्ड रो फ़र्स्ट कॉलम तो zero into cos y, zero into cos y plus zero into sine y plus one into zero. Third row second column तो zero into minus sine y, zero into cos y, third row second column तो zero into zero, third row third column zero गुना ज़ीरो, ज़ीरो गुना ज़ीरो प्लस वन गुना वन, ये मल्टीप्लाई हो गया दोस्तों। अब देखिए ये फॉर्मूला पर आ जाएगा, cos cos A into cos B minus sine A into sine B, तो ये फॉर्मूला होता है कॉस ए प्लस बी का, cos A plus B, cos A plus B पढ़ा है, cos A into cos B या minus sine A into sine B होता है फॉर्मूला में।
यहाँ देखिए दोस्तों माइनस अगर हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ प्लस माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, तो formula sine A into cos B, sine A into cos B या plus cos A into sine B. तो माइनस कॉमन लेने के बाद ये फार्मूला पाएगा साइन ए प्लस बी पर। यहाँ देखिए दोस्तों जीरो जीरो सब जीरो, ये टोटल जीरो ही हो जाएगा। यहाँ देखिए sine A into cos B plus cos A into sine B, sine A plus B formula है, एलेवंथ में लिखा है। यहाँ देखिए दोस्तों cos A into cos B minus तो कॉस ए प्लस बी, और ये zero plus zero plus zero total zero हो जाएगा। यहाँ देखिए जीरो गुना कॉस वाई जीरो गुना साइन वाई, ये जीरो ही हो जाएगा। ये भी देखिए दोस्तों जीरो ही हो जाएगा और यहाँ वन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा देखिए दोस्तों, ये जो है अब आर एच एस के इक्वल है, यही ना एफ एक्स प्लस वाई, ये इसका वैल्यू कितना है एफ एक्स प्लस वाई। आपको प्रूफ करना था यही, इसलिए F X into F Y is equal to F X plus Y, ये प्रूव्ड हो गया दोस्तों। यही क्वेश्चन सिद्ध करना था। ये फार्मूला देखिए, हम आपको फार्मूला लिख देते हैं यहाँ पर, जो फार्मूला यूज किए हैं। वैसे एलेवेंथ का भी वीडियो बना के दिया हुआ है, उसमें लिखा है साइन ए प्लस बी, ये होता है sine A into cos B plus cos A into sine B, cos A into, यहाँ ए और बी एंगल है, यहाँ ए और बी, यहाँ ए और बी की जगह एक्स वाई दिया हुआ है, कोई बात नहीं है। Sine A minus B sine A into cos B minus cos A into sine B, cos A plus B इसका यूज हुआ है। ये होता है cos A into cos B minus sine A into sine B, cos A minus B, तो ये है cos A into cos B, minus है तो यहाँ प्लस हो जाएगा sine A into sine B. तो इसमें जो यूज हुआ है ये सब फार्मूला, एक ही ये फार्मूला का और एक कॉस ए माइनस बी का, और है इसमें टेन ए माइनस बी है, टेन ए प्लस बी है, कॉट ए माइनस बी, तो उतना क्या है यही देखना है यहाँ तक। तो ये था थर्टीन नंबर का क्वेश्चन, हम उम्मीद करते हैं आप लोग समझ जाइएगा। और है दो तीन क्वेश्चन इसमें हम नेक्स्ट वीडियो में बना के दे देंगे। इस तरह से वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद, पढ़ते रहिए, बेस्ट ऑफ लक।